नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 13 और 14 अप्रैल तुला राशि के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों, अब आप सभी के जीवन काल में आने वाले यह दो दिनों के अंदर जो खुशखबरियां आपको मिलने वाली है, दोस्तों सुनकर आप अपने आंखों पर यकीन नहीं करोगे, देखकर आप अपने आप पर विश्वास नहीं करोगे। जी हाँ दोस्तों, कि आने वाले इन दिनों में आप सभी के लिए सभी दिनों में से एक दिन साबित होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, यह समय ग्रहों की स्थिति के अनुसार आपके भाग्योदय का समय होगा। यूँ कहें कि दोस्तों स्वयं माँ लक्ष्मी की कृपा आप सभी के ऊपर बनने वाले हैं। दोस्तों इन दिनों में आपके नसीब के सभी द्वार खुल जाएंगे और आप सभी अटके हुए कार्य बड़ी आसानी से संपन्न होते जाएंगे। और दोस्तों आपको किन चीज़ों से बचना है, किन किन चीज़ों से फायदा होगा, आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ्य की महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका शुभ रंग और शुभ अंक क्या है। दोस्तों वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाय भी बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बेहतर बना सके। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा दें जिससे समय समय पर हमारी न्यू वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं कि इन दिनों में कैसे अनेक से आपको खुशखबरियां मिलने वाले हैं जिससे सुनकर अपने आप पर आप विश्वास नहीं करोगे। किसी न किसी तरह से वह सारे खुशखबरियां आपको आएंगे जिससे आपके सभी काम आसानी से बनते जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले बात कर लेते हैं चाणक्य नीति ज्ञान के बारे में।
दोस्तों चाणक्य नीति कहते हैं कि जो व्यक्ति दूसरों को कमजोर और स्वयं को श्रेष्ठ समझने की भूल करता है उसे जीवन में आगे चलकर कष्ट उठाने पड़ते हैं। हर व्यक्ति का सम्मान होता है, उसके सम्मान को ठेस नहीं पहुंचाना चाहिए। ये जो गलत करते हैं उन्हें बाधा, परेशानी और चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। चाणक्य नीति के अनुसार समय कभी एक जैसा नहीं रहता है। जो इस बात का ध्यान रखते हैं इन्हें कभी परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता है।
दोस्तों पिछले कुछ समय से जो आप योजना बना रहे थे अब इन्हें क्रियान्वित करने का उचित समय आ गया है। प्रयासरत रहें। अगर कहीं पैसा उधार दिया हुआ है या फंसा हुआ है तो आज उसका कुछ हिस्सा वापस मिल सकता है। दोस्तों दिन की शुरुआत में ही अपने कामों की रूपरेखा बना लें। दोपहर बाद परिस्थितियां और ज़्यादा अनुकूल रहेगी। पारिवारिक और सामाजिक गतिविधियों में आपका उचित समय व्यतीत होगा। मन में भी प्रसन्नता और ऊर्जा बनी रहेगी। पारिवारिक गिले शिकवे दूर करने का बेहतर समय है। आपसी संबंधों में भी मधुरता बढ़ेगी। आपके उत्तम व्यक्तित्व और सरल स्वभाव की वजह से समाज में आपकी मान प्रतिष्ठा बनी रहेगी। सामाजिक गतिविधियों में आपका सहयोग भी रहेगा।
दोस्तों, दिन मन मुताबिक बीतेगा। दूसरों से मदद लेने की बजाय अपनी कार्यप्रणाली और कार्य क्षमता पर ही विश्वास रखें। पुराने दोस्तों से मुलाकात आपको तरोताजा करेगी। अपने किसी रुचिपूर्ण कार्य में समय व्यतीत करने से आपको प्रसन्नता मिलेगी। दोस्तों, आपके ऊपर भगवान की कृपा बनी हुई है। अब अनेक प्रकार के उन्नति और चमत्कारी देखने को मिलेंगे, इसलिए प्रयास रहें, भगवान की कृपा से सारे काम सफल हो जाएंगे। दोस्तों, संपत्ति संबंधी कोई विवाद चल रहा है तो बड़े लोगों की मदद से हल करने का प्रयास करें, इससे बात बन सकती है। दिन समान ही रहेगा। संतान से संबंधित कोई समस्या हल होने से राहत भी मिलेगी। दोस्तों, आज अधिकतर काम सुचारू रूप से बनते जाएंगे, जिससे मन में संतोष रहेगा। परिवार सुख सुविधा को शॉपिंग करने से भी खर्चे की अधिकता रहेगी, लेकिन पारिवारिक लोगों की खुशी की वजह से खर्चों का दुख नहीं होगा। दोस्तों, आपका धैर्य और संयम रखना आपस की व्यवस्था को उचित बनाए रखने में मदद करेगा। बच्चों से संबंधित कोई समस्या भी दूर हो सकती है। कुछ समय धार्मिक तथा आध्यात्मिक गतिविधियों में समय व्यतीत करने से मानसिक सुकून मिलेगा। दोस्तों, नेगेटिव की बात करें तो अपने स्वभाव में लचीलापन लाना जरूरी है। विपरीत परिस्थितियों में भावनाओं के आवेश में न आए। दूसरों के साथ शक और वहम जैसी स्थिति न आने दें। संतान की किसी समस्या से उसका सहयोग करना जरूरी है। किसी भी तरह की दिक्कतें आने पर अनुभवी व्यक्ति की सलाह अवश्य लें, क्योंकि आपका खुद का निर्णय गलत भी हो सकता है। इस समय किसी संबंधी के साथ कुछ मतभेद होने की आशंका है। अपने क्रोध पर नियंत्रण रखें। दोस्तों, क्रोध आदमी को शैतान बना देता है, इसलिए क्रोध पर काबू रखें। दोस्तों, आप कोई भी कार्य करेंगे अवश्य आपको सफलता मिलेंगे। और दोस्तों, क्रोध आदमी को कभी आगे नहीं बढ़ने देता है, इसलिए इसको ध्यान रख के चले। दोस्तों, आप अवश्य सफलता की प्राप्ति करेंगे। दोस्तों, किसी भी योजना को जल्दबाजी और लापरवाही से क्रियान्वित न करें। किसी निकट संबंधी द्वारा कोई अप्रिय समाचार मिलने से मन कुछ उदास रह सकता है। इस समय अपनी भावना पर काबू रखना जरूरी है। इस समय रुपए पैसे संबंधी कोई भी लेन देन ना करें, वरना मुसीबत में फंस सकते हैं। घर के बड़े बुजुर्गों का सम्मान व आदर बना रखना आपका कर्तव्य है। विद्यार्थी तथा युवा वर्ग अपने लक्ष्य को हासिल करने के लिए और अधिक मेहनत करें, अवश्य आपको सफलता मिलेगी। दोस्तों, नई जिम्मेदारियां आपके ऊपर आने से कार्यभार बढ़ सकता है। कभी निवेश करने से पहले उसकी उचित जानकारी हासिल करना जरूरी है। ध्यान रखें कि किसी के साथ वाद विवाद होने से आपकी परेशानियां बढ़ सकती है। दोस्तों, कभी-कभी आलस और सुस्ती की वजह से आप काम को टालने का प्रयास करेंगे, इससे आपकी दिनचर्या अस्त व्यस्त भी हो सकती है। कोई भी निर्णय लेने में दिक्कत आए तो अनुभवी व्यक्ति की सलाह अवश्य लें। विद्यार्थी तथा युवा वर्ग व्यर्थ की गतिविधियों में समय बर्बाद न करें।
दोस्तों, आज किसी खास वस्तु को खोने अथवा या चोरी होने की आशंका लग रही है, इसलिए लापरवाही बिल्कुल ना करें। किसी के साथ भी बातचीत करते समय उचित शब्दों का प्रयोग करें, अन्यथा वाद विवाद जैसी स्थिति बन सकती है।
दोस्तों, व्यवसाय में प्रभावशाली व्यावसायिक लोगों से संपर्क बनेंगे। इस समय व्यापार से संबंधित गतिविधियों का भी अधिक प्रचार प्रसार करना जरूरी है। इससे प्रभावशाली संपर्क भी बनेंगे। ऑफिस में किसी भी सहयोगी के साथ वाद विवाद में न पड़ें, इससे आपकी छवि भी खराब हो सकती है। बिजनेस में चल रही रुकावटें में कमी आएगी। इस समय कहीं भी पैसा निवेश न करें। कर्मचारियों और साझेदारी संबंधी गतिविधियों और क्रियाकलापों पर पूरी नजर रखें। ऑफिस की कार्यप्रणाली घर से ही चलने की वजह से कार्य में दिक्कतें आएगी। दोस्तों, इस समय व्यवसाय में बहुत अधिक ध्यान देने की जरूरत है। किसी भी फोन कॉल को नज़रअंदाज न करें। फोन द्वारा आपको उचित ऑर्डर मिल सकते हैं। नौकरी के लिए प्रयासरत युवाओं को कोई शुभ सूचना मिलने की संभावना है। दोस्तों, आप व्यवसाय में कोई भी पूंजी लगाएंगे तो आपको अवश्य सफलता मिलेंगे, क्योंकि भगवान की कृपा आप पे बनी हुई है और भगवान की कृपा से व्यवसाय में आप कई उन्नति, कई तरक्कियां भी हासिल करेंगे। दोस्तों, अपने कार्य क्षेत्र में वांछित लोगों का हस्तक्षेप न होने दें। इस समय अपने योग्यता पर ही विश्वास रखें। आपके निर्णय सही साबित होंगे। अपने ऑर्डर संबंधी कार्य में पक्के बिल का प्रयोग करें। ऑफिस में अधिकारियों से बातचीत करते वक्त सावधान रहने की जरूरत है। मीडिया मार्केटिंग से संबंधित व्यवसाय में उचित उपलब्धियां हासिल होगी। किसी कर्मचारी की गतिविधि आपको तनाव दे सकती है। युवाओं के करियर में स्थिरता आएगी और अधिकारियों से मन मदद भी मिलेगी। दोस्तों, इस समय वर्तमान व्यवसाय पर बहुत मेहनत की जरूरत है। ऑनलाइन कामों में संपर्क सूत्रों की मदद से ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत है। नौकरी पेशा लोगों को अपने काम में भरपूर मेहनत की वजह से सकारात्मक नतीजे मिलेंगे और प्रमोशन भी संभव है। वहीं बात करें तो लव लाइफ की,
तो पति पत्नी के बीच उचित सामंजस्य बना रहेगा। घर का वातावरण सुखनुमा रहेगा। प्रेम रोमांच के मामले में आप खुद को भाग्यशाली महसूस करेंगे। परिवार के साथ हास्य प्रयास और मनोरंजन में समय व्यतीत होगा। युवा वर्ग प्रेम संबंधों को लेकर काफी गंभीर और ईमानदार रहेंगे। व्यक्तिगत और व्यावसायिक दोनों जगह से उचित सामंजस्य बना रहेगा। किसी निकट संबंधी से कोई शुभ समाचार मिलने से प्रसन्नता रहेगी। पति पत्नी में किसी बात को लेकर वापसी सामंजस्य का अभाव रहेगा। समय अनुसार अपने व्यवहार में भी बदलाव लाना जरूरी है। एक दूसरे की भावनाओं को सम्मान करें, तभी आप अपने रिश्ते को कामयाब रह सकेंगे। पति पत्नी आपसी संबंधों में ईगो न आने दें, इसका असर घर के वातावरण को भी खराब कर सकता है। प्रेम संबंध में एक दूसरे की भावना का सम्मान करना जरूरी है। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के बारे में बात करें तो व्यक्तिगत कार्यों की वजह से कुछ तनाव रहेगा, जिसका नकारात्मक असर आपके स्वास्थ्य पर भी पड़ सकता है। जोखिमपूर्ण कार्यों में दूरी रहें, चोट लगने की आशंका है। संयमित दिनचर्या और खानपान आपको स्वस्थ रखेंगे। दोस्तों, स्वास्थ्य संबंधी हल्की फुल्की दिक्कतें रह सकती है, जिसके मुख्य वजह आपकी लापरवाही होगा। योगा प्राणायाम को अपनी दिनचर्या में जरूर शामिल करें, इससे आपके शरीर तंदुरुस्त और फिट रहेंगे। वर्तमान परिस्थितियों के कारण मानसिक स्थिति कुछ विचलित रहेंगे।
सकारात्मक बने रहने के लिए अध्यात्म और ध्यान का सहारा लें और शांत रहें। पिछले कुछ समय से चली स्वास्थ्य संबंधी परेशानी में सुधार आएगा। सकारात्मक प्रवृत्ति के लोगों के साथ कुछ समय जरूर व्यतीत करें। दोस्तों, काम के दबाव का असर आपके स्वास्थ्य पर भी हो सकता है। इस वजह से अनिद्रा और बेचैनी की समस्या रहेगी। कुछ समय सकारात्मक गतिविधियों में भी जरूर व्यतीत करें। दोस्तों, मौसम की वजह से गले में इन्फेक्शन और छाती से संबंधित दिक्कतें रह सकती है। लापरवाही न करें और अपना उचित ध्यान रखें। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, किसी भी तालाब, झील या नदी में मछलियां को नित्य जाकर आटे की गोलियां खिलाएं। माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने का यह बहुत ही अच्छा उपाय है। नियमित रूप से यह जो उपाय करता है, कुछ ही दिनों में उसकी किस्मत चमक जाती है। और दोस्तों, उस दिन गाय को रोटी में गुड़ मिला के खिलाएं, आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएंगे। दोस्तों, आप बात करें तो आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग हरा है और भाग्यशाली अंक चार है।
दोस्तों, माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो, सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।